कोरोना ने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया है। वहीं इसके साथ ही भारत सरकार भी पूरी तरीके से अलर्ट मोड पर नजर आ रही है। सावधानी बरतने में राज्य सरकारें भी पीछे नहीं हैं। सभी राज्य सरकारों ने अपने राज्य में कोरोना को लेकर अलग अलग कदम उठाने शुरू कर दिए हैं।
Corona Virus ने सिर्फ लोगों के स्वास्थ्य को खराब नहीं किया है, बल्कि उसने पूरी तरह से लोगों की जिंदगी पर भी ब्रेक लगा दिया है, जिससे बचने के लिए सरकार कोई भी कदम उठाने से हिचक नहीं रही है, चाहे उसको सख्त ही कदम क्यों ना उठाने पड़े। आम दिनों में भले ही किसी भी मुद्दे पर राजनीति देखने को मिल रही हो, लेकिन Corona Virus से लड़ने के लिए हमारी राज्य और केंद्र सरकारें एक साथ आ चुकी हैं। जहां एक तरफ केंद्र सरकार की ओर से सख्त कदम उठाए जा रहे हैं, तो वहीं राज्य सरकारें भी पीछे नहीं हैं। देश भर के राज्यों में सख्त कदम उठाए गए हैं। आइए आपको बताते हैं कि आखिर कौन कौन से राज्य में क्या क्या कदम उठाए गए हैं। सबसे पहले बात हिमाचल की। हिमाचल में सभी आयोजनों पर रोक लगा दी गई है। कुछ समय के लिए मेले, त्योहार, टूर्नामेंट का आयोजन नहीं होंगे। और इसी के साथ एक डॉक्टर ने मास्क ना होने पर ऑपरेशन करने से मना कर दिया, तो उसके बाद तो तुरंत ही उसको मास्क दिया गया। हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में सभी निजी और सरकारी स्कूल 31 मार्च तक बंद कर दिए गए हैं। वहीं हरियाणा से सटे पंजाब में सभी बॉर्डर्स पर एंट्री बंद कर दी गई है। वहीं इटली और स्विट्जरलैंड से लौटे 2 IAS और 2 IPS को घरों में रहने के आदेश दे दिए गए हैं। कर्नाटक में भी एहतियातन कदम उठाते हुए सभी mall, cinema hall, marriage hall कुछ हफ्ते के लिए बंद कर दिए गए हैं। गूगल ने बेंगलुरु के कर्मचारियों को घर से काम करने को कहा है। वहीं महाराष्ट्र में भी सख्त कदम उठाते हुए मुंबई, नवी मुंबई समेत पूरे महाराष्ट्र में महामारी कोरोना को घोषित कर दिया गया है। बात अगर केरल की करें तो केरल में सबसे ज्यादा कोरोना के संक्रमित लोग पाए जा रहे हैं, इसीलिए इटली से संक्रमित परिवार जहां जहां गया है उसका मैप जारी किया गया है और 900 लोग निगरानी में रखे जा रहे हैं। वहीं राज्य सरकार ने विधानसभा सत्र की अवधि को भी घटा दिया है। उत्तराखंड में क्वारंटाइन फैसिलिटी तैयार की गई है। उत्तराखंड में 12वीं कक्षा तक के सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूल 31 मार्च तक बंद रहेंगे और सभी विदेशियों की स्क्रीनिंग की जा रही है। यूपी में कोरोना को महामारी घोषित कर दिया गया है और इसी के साथ 22 मार्च तक सरकार ने सभी स्कूल और कॉलेज बंद रखने के निर्देश दिए हैं और बस अड्डों और एयरपोर्ट पर लोगों को इसके प्रति जागरूक करने शुरू कर दिया है। बात अगर उड़ीसा की करें तो यहाँ 200 करोड़ का फंड दिया गया है, कोरोना को महामारी घोषित कर दिया गया है और शैक्षणिक संस्थान 31 मार्च तक बंद रहेंगे। वहीं खतरे को देखते हुए 200 करोड़ का फंड तैयार किया गया है। यूपी से सटे बिहार में डॉक्टरों की छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है। पटना मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में डॉक्टरों की छुट्टी को रद्द कर दिया गया है और मिड डे मील का पैसा अकाउंट में भेजा गया है। वहीं बिहार से ही लगे छत्तीसगढ़ में स्कूल कॉलेज 31 मार्च तक बंद रहेंगे। स्विमिंग पूल, लाइब्रेरी और वाटर पार्क भी नहीं खुलने वाले हैं। वहीं केरल से लौटे सीआरपीएफ जवान के सैंपल जांच के लिए भेज दिए गए हैं।
वहीं बात अगर आंध्र प्रदेश की करें तो विदेश से लौटे लोगों को अलग रहना होगा। सबसे पहले आंध्र प्रदेश में महामारी रोग एक्ट लागू कर दिया गया है Corona Virus को लेकर और विदेश से लौटने वालों को घर में अलग रहने के लिए गाइडलाइन जारी कर दिए गए हैं। तो एहतियातन ये सभी कदम राज्य सरकारों की ओर से उठाए गए हैं। मरीजों को कोरोना से बचाने के लिए और कहीं इसकी जद में कोई ना आ जाए, इसके लिए डॉक्टरों को पटना में आज मास्क भी बांटे गए। वहीं जिन डॉक्टरों को छुट्टी दी गई थी उनकी छुट्टी को भी रद्द कर दिया गया है। लेकिन सरकार किसी भी परेशानी से निपटने के लिए तैयार है और पूरे अस्पताल में भी सैनिटाइजर से सैनिटाइज किया जा रहा है। कोरोना से लड़ने के लिए सिर्फ सरकारें कदम नहीं उठा रही है, बल्कि आम लोग भी आगे आ रहे हैं। दिल्ली की मस्जिदों और दरगाहों पर पहुंचने वालों की तादाद पर कोरोना के खौफ का असर फिलहाल नहीं देखने को मिल रहा है, लेकिन जुम्मे की नमाज से पहले इमाम लोगों को समझाते हुए नजर आए। वहीं इसी की तर्ज पर गुरुद्वारों में भी दिल्ली के लोगों को जागरूक किया जा रहा है और इसी के साथ लोगों को हाथ धोने वाली जगह पर सैनिटाइजर दिए जा रहे हैं और लोगों से अपील की जा रही है कि वो गुरुद्वारे के अंदर हाथ सैनिटाइजर से धोकर ही आए और अगर कोई विदेशी आ रहा है तो उन्हें मास्क के साथ ही अंदर आने दिया जा रहा है और अगर उनके पास मास्क नहीं है तो गुरुद्वारा कमेटी उन्हें मास्क उपलब्ध करा रही है। यानी कि कोरोना से लड़ने के लिए भारत ने पूरी तैयारी कर ली है, लेकिन वायरस का खतरा अभी भी लोगों पर मंडरा रहा है, क्योंकि भारत में संख्या 80 के पार पहुंच चुकी है संक्रमित लोगों की और 2 लोगों की अब तक मौत भी हो चुकी है। Special desk, total news.